आपको स्क्रीन पर एक सामने फोटो दिख रही होगी और मुझे लगता है कि आप सभी लोग इन्हें जानते भी होंगे, और अगर नहीं जानते हैं तो आज हम लोग इनके बारे में एक विस्तार से बात करेंगे। लेकिन मैं इतना मानता हूं कि देखिए, इन्हें कुर्सी का मजा हुआ खिलाड़ी या फिर आप लोग देखिए आज की राजनीति का मजा हुआ खिलाड़ी कह सकते हैं। और वैसे तो आप देखते हैं कि एक शब्द यूज किया जाता है राजनीति में, राजनीति का मौसम वैज्ञानिक, या फिर आप लोग देखिए, आप लोग कह सकते हैं कि आप लोगों ने देखा होगा रामविलास पासवान के लिए शब्द यूज किया जाता था, क्योंकि आप देखिए केंद्र में किसी की भी सरकार रही हो, लेकिन रामविलास पासवान आप देखिए हर सरकार में आप देखिए मंत्री का पद उन्हें मिला रहता था। और इसी तरह आप देख सकते हैं कि ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात कर लीजिए, आप सभी जानते हैं कि ये कांग्रेस में लंबे समय तक इन ये रहे हैं, और जब तक आपने देखा है कांग्रेस सत्ता में रही है तो इन्हें केंद्र में आपने देखा है कि कैबिनेट मंत्री मंत्री का पद मिला रहा है। आज आप देखिए बीजेपी सत्ता में आ चुकी है, तो आपने देखा है कि ये बीजेपी में शामिल हो गए और इन्हें आप देखते हैं कि कैबिनेट मंत्री भी बना दिया गया, तो इन्हें कुर्सी फिर से मिल चुकी है। और हो सकता है कि आने वाले समय में किसी और पार्टी सत्ता में आती है या कांग्रेस की वापसी होती है, तो मुझे लगता है कि उस समय देखिए बिल्कुल नहीं कह सकते हम लोग आज के नेताओं के बारे में कि एक कहीं एक जगह टिक के रहेंगे, तो उस समय उस पार्टी में भी ये शामिल हो सकते हैं। खैर अभी की छोड़िए आप लोग, सिंधिया घराने का आप लोग इतिहास तो पढ़े होंगे ना, और अठारह सौ सत्तावन से आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा, रानी लक्ष्मीबाई के बारे में आप लोग पढ़ते रहते हैं, तो उस समय भी तो आप सभी जानते हैं कि उस समय भी आप देखिए इन्होंने अपनी राजगद्दी, अपना जो भी शासन रहा है, जो भी अपनी एक तरह से आप देखिए उस समय की इनकी व्यवस्था रही है, उसे इन्होंने बचा लिया था, अपने साम्राज्य को बचाए रखे थे अंग्रेजों का साथ देकर भी। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए इन्हें आप लोग देखते हैं, उससे पहले एक किसे कहां से संबंध रखते हैं उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। आप सभी जानते हैं कि इनका संबंध मध्य प्रदेश से है। कहां से? मध्य प्रदेश से। और ये आप देख भी रहे हो कि मध्य प्रदेश आपको बीचों बीच में देखने को मिलेगा, और इसीलिए तो आप देखते हैं इसका नाम मध्य प्रदेश रख दिया गया। और मध्य प्रदेश को आप लोग टाइगर प्रदेश, सोया प्रदेश, या आप लोग हृदय प्रदेश भी कह देते हैं, या फिर आप लोग नदियों का माहिका भी कहते हैं, टाइगर प्रदेश भी कह देते हैं।
तो आपको बता दूं कि इसकी राजधानी भोपाल है और इससे लगे हुए अगर राज्यों की बात करें तो महाराष्ट्र हो गया, गुजरात हो गया, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़, पांच राज्यों से मध्य प्रदेश की सीमा लगती है। क्योंकि आप देखेंगे कई बार इस तरह के क्वेश्चंस भी आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है, ठीक है। और आपको बता दूं मध्य प्रदेश की स्थापना यानी कि राज्य बनाने की बात करें तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश की स्थापना की गई थी। और सन दो हज़ार में आप सभी जानते हैं कि छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश से अलग कर दिया गया था। छत्तीसगढ़ पहले मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था। और मध्य प्रदेश में अगर हम लोग विधानसभा सीटों की बात करें तो दो सौ तीस देखने को मिलेगी। लोकसभा सीटों की बात करें तो उनतीस सीट देखने को मिलेगी। राज्यसभा की बात करें तो ग्यारह सीट देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इनके अगर हम लोग नाम की बात करें तो आप लोगों ने फोटो तो देख ली होगी ना, अगर नहीं देखी है फोटो तो देख लीजिएगा, ये आपकी स्क्रीन के सामने ये आपको ज्योतिरादित्य सिंधिया आपको दिखाई दे रहे होंगे। इनके नाम की बात कर रहा हूं तो ज्योतिरादित्य सिंधिया इनका नाम है। और इनके उपनाम की बात करें तो ज्योतिरादित्य Madhavrao सिंधिया ये अपना उपनाम लिखते हैं। इनके जन्म तिथि की बात करें यानी कि जन्म की बात करें तो एक जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को इनका जन्म हुआ था। और कहाँ हुआ था? मुंबई, महाराष्ट्र में। अब आप लोग कहेंगे कि मुंबई भी दिखा दीजिए, महाराष्ट्र कहाँ है? तो देखिए आप लोग मध्य प्रदेश के नीचे आप देखेंगे महाराष्ट्र देखने को मिलेगा। तो यही आपका सिंधिया का जन्म हुआ था। और इनके निवास की बात करें तो Jai Vilas Palace ग्वालियर मध्य प्रदेश में इनका निवास स्थान भी है। और आपको Jai Vilas Palace के बारे में इसलिए बात कर रहा हूं क्योंकि आप अगर ग्वालियर जाते होंगे तो जय विलास विलास पैलेस को जरूर घूम के आते होंगे, ठीक है। और इनकी माता की बात करें तो माधवी राजे सिंधिया इनकी माता, और पिता की बात करें तो Madhavrao Scindia इनकी इनकी पिता की बात। और पत्नी की बात करें तो Priyadarshini Raje Scindia इनकी पत्नी का नाम है। इनके दो बच्चे भी हैं, एक का नाम है आर्यमान सिंधिया बेटे का नाम, और अनन्या राजे सिंधिया बेटी का नाम है। अब बात आती है शिक्षा की, तो आप सभी जानते हैं कि एक संपन्न परिवार से हैं तो पढ़ना स्वाभाविक है, इनका बेहतर शिक्षा मिलना स्वाभाविक भी है। तो शैक्षणिक योग्यता में आप देखेंगे तो एम ए इन्होंने किया हुआ है और एम बी ए भी किया हुआ है। और आप सभी जानते हैं कि बारहवीं के बाद आप लोग जब बारहवीं पास हो जाते हैं तो बी ए करते हैं, उसके बाद आप लोगों ने एम ए भी करते हैं, तो उसी की बात कर रहा हूँ। एम बी ए भी आप देखेंगे एक तरह से बिजनेस के क्लास का आप देखेंगे एक तरह से डिग्री होती है, तो एम बी ए भी किया हुआ है। डॉन स्कूल है देहरादून और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी यू एस ए से भी पढ़ाई की हुई है, यानी कि अमेरिका से भी इन्होंने पढ़ाई की हुई है। Stanford University graduate school of business California U S A में इन्होंने शिक्षा ली हुई है।
और आप समझ सकते हैं कि यू एस ए की जब बात हो रही है, विदेश जाने की बात हो रही है, अमेरिका जाने की बात हो रही है, तो इन आप समझ सकते हैं इनका बैकग्राउंड क्या रहा होगा। और अभी तक अगर इनका बैकग्राउंड नहीं समझे तो आप लोग इनकी संपत्ति को देख लीजिए। ज्योतिरादित्य सिंधिया की अगर हम लोग संपत्ति की बात करें तो तीन सौ चौहत्तर करोड़ बताई गई है। साल दो हज़ार उन्नीस में जब आप देख ने देखा होगा लोकसभा चुनाव हुआ था, तो उसमें आप देखिए ब्यौरा देना पड़ता है आपको कि आपके पास कितनी प्रॉपर्टी है। तो इन्होंने उस समय सबमिट किए गए हल्फनामे में तीन सौ चौहत्तर करोड़ की बात की हुई थी। अगर आप लोग ग्वालियर गए होंगे तो मुझे लगता है कि आप लोगों को मालूम है कि इनके पास संपत्ति है, इनके पास जमीन जायदाद बहुत है, क्योंकि आप देखिए शाही परिवार से संबंध रखते हैं और देश में आप देखेंगे काफी राजनीति में इनका बोलबाला भी रहा है। इनके परिवार का भी आप देखिए, इनके शौक की बात करें तो पढ़ना, गोल्फ खेलना, क्रिकेट खेलना, फोटोग्राफी करना इनका शौक है। पैसा की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि राजनीतिज्ञ हैं और एक तरह से राजनेता है। और राजनीतिक दल की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दो हज़ार सन दो हज़ार में एक में इन्होंने ज्वाइन की हुई थी अपने पिता की डेथ के बाद, और दो हज़ार बीस तक आप सभी जानते हैं कि ये कांग्रेस में रहते हैं। और आप सभी जान को ये भी मालूम होगा कि मार्च दो हज़ार बीस की बात है, जब आपने देखा होगा कोरोना चल रहा था, महामारी देश में फैली हुई थी, और उसी समय आपने देखा होगा कि मध्य प्रदेश में, एम पी में सरकार गिरी हुई थी कमलनाथ की, और आपने देखा होगा शिवराज सिंह मुख्यमंत्री बनाए गए थे। तो किसके सहयोग से? सिंधिया के सहयोग से ही शिवराज सिंह मुख्यमंत्री बनाए गए थे, और सिंधिया की वजह से ही आप देखेंगे कमलनाथ सरकार को हटना पड़ा था, कमलनाथ को मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ा था। तो इन्होंने बी जे पी यानी कि Bharatiya Janata Party दो हज़ार बीस में ज्वाइन की हुई थी, और अभी तक जब हम लोग बात कर रहे हैं तब तक ये बी जे पी में है। आगे क्या होता है इस पर हम लोग भविष्यवाणी नहीं कर सकते हैं, ये तो मुझे लगता है कि आने वाला समय ही बताएगा। अगर हम लोग इनके राजनीतिक जीवन की बात करें, और मुझे लगता है कि किसी राजनीतिक राजनेता के बारे में हम लोग बात करते हैं या फिर राजनीतिक व्यक्तित्व के बारे में बात करते हैं, तो उसके राजनीतिक जीवन को ही देखकर, राजनीतिक सफर को ही देखकर उसके बारे में बात करते हैं। तो वैसे तो आप सभी जानते हैं कि सिंधिया परिवार शुरू से ही राजनीति में काफी रहा है, और उनकी दादी विजया विजय राजे सिंधिया बी जे पी की नेता रही हैं। उनकी बुआ आप लोगों ने देखा होगा वसुंधरा राजे सिंधिया बी जे पी से राजस्थान की सी एम भी रह चुकी हैं, मुख्यमंत्री भी बन चुकी हैं, और एक बुआ और भी हैं, और आपने देखा होगा वो मध्य प्रदेश में एक तरह से मध्य प्रदेश सरकार में भी मंत्री भी रह चुकी हैं। और वैसे भी आपको बता दूं कि इनका परिवार कांग्रेस बी जे पी में बना हुआ है, ठीक है।
पिता Madhavrao Scindia की बात करें तो ये संघ के पहले संघ से भी जुड़े रहे हैं और ये कांग्रेस के बड़े नेताओं में थे। और पिता की इनकी तीस सितंबर दो हज़ार एक को एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में अचानक से इनकी डेथ हो गई थी। उसके बाद आप देखेंगे ज्योतिरादित्य कांग्रेस से जुड़ जाते हैं और सन दो हज़ार दो में, क्योंकि आप देखेंगे इनके पिता लोकसभा सदस्य थे और आप सभी जानते हैं कि जब किसी व्यक्ति की डेथ हो जाती है, लोकसभा सदस्य होता है, तो उसके छह महीने के अंदर आप देखते हैं कि वहां उपचुनाव करवाया जाता है। तो यही आपकी मध्य प्रदेश में एक गुना सीट है लोकसभा की, वहां दो हज़ार दो में एक गुना की सीट से लगभग चुनाव होता है और लगभग एक चार लाख पचास हजार वोट से जीत कर संसद में पहुंचते हैं। तो एक तो आप सभी जानते हैं कि जब किसी की डेथ होती है, चर्चित व्यक्ति की, पॉपुलर व्यक्ति की पर्सन, तो उसकी हमदर्दी आप देखिए कि इस तरह के उनके बेटों को मिलती है। तो ज्योतिरादित्य पहली बार लोकसभा सदस्य बनते हैं दो हज़ार दो में, सिंधिया की बात करूं, ठीक है। और आपको बता दूं ये भी बात कि जो आपकी लोकसभा के चुनाव होते हैं इनका इन्हें डायरेक्ट जनता चुनती है। अगर आपकी एज भी अठारह साल हो चुकी है, मतदाता सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा और आप भी आपने देखा होगा दो हज़ार चौदह की लोकसभा चुनाव की बात कर लीजिए या दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव की बात कर लीजिए, आप लोगों ने वोट भी डाला होगा। अब यहाँ लोकसभा का उल्लेख किया गया है तो लोकसभा के बारे में भी कुछ बता देता हूं। आप सभी जानते हैं कि संविधान में संसद का प्रावधान किया गया है आर्टिकल उन्यासी में, उन्यासी, अनुच्छेद उन्यासी में। और संसद के तीन भाग होते हैं। एक तो आप राष्ट्रपति देखते हैं, राज्यसभा देखते हैं, लोकसभा देखते हैं। आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रपति का चुनाव आप सभी जान को मालूम होना चाहिए, लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा हो, इनके निर्वाचित सदस्यों के द्वारा किया जाता है। वहीं अगर हम लोग राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव आप देखेंगे आपकी विधानसभा के सदस्यों द्वारा किया जाता है। और लोकसभा की आप सभी को मालूम है कि आपकी डायरेक्ट जनता चुनती है। लेकिन लोकसभा के बारे में एक बात और बताता हूं आपको कि लोकसभा में अभी वर्तमान की बात करें तो पांच सौ तैंतालीस सदस्य हैं। कितने? पांच सौ तैंतालीस, ठीक है। और अधिकतम सदस्य की बात करें तो पांच सौ पचास हो सकते हैं। एंग्लो इंडियन का प्रावधान खत्म कर दिया गया है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो ये लोकसभा सदस्य बनते हैं दो हज़ार दो में। फिर आप देखेंगे दो हज़ार दो में गुना निर्वाचन क्षेत्र से तेरहवीं लोकसभा के लिए चुनाव लड़ा था और इसे जीता था। और सन दो हज़ार दो में वित्त मामलों की समिति और विदेश मामलों की समिति के सदस्य बनते हैं, क्योंकि इनकी सरकार में काफी एक तरह से आपको बताई है ना कि कुर्सी के काफी प्रेमी है।
फिर आप सभी को मालूम होगा कि दो हज़ार चार में लोकसभा के चुनाव होते हैं, आम चुनाव, और चौदहवीं लोकसभा के लिए भी फिर से ये चुनाव लड़ते हैं और चुनाव जीतते भी हैं। फिर आप देखेंगे दो हज़ार चार में प्राकलन समिति के सदस्य बनते हैं और याचिकाओं पर समिति, रक्षा संबंधी समिति और वित्त संबंधी समिति के सदस्य भी बनते हैं। कब की बात है? दो हज़ार चार की। फिर आप देखेंगे दो हज़ार आठ में संचार और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के राज्य मंत्री बनते हैं। कांग्रेस की सरकार की बात कर रहा हूं, ठीक है। फिर आप देखेंगे दो हज़ार नौ में पंद्रहवीं लोकसभा के चुनाव होते हैं और ये चुनाव लड़ते हैं और फिर से चुनाव जीतते भी हैं गुना से ही, ठीक है। और दो हज़ार नौ में आप देखेंगे केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री बनाया जाता है इन्हें। और दो हज़ार बारह में केंद्रीय ऊर्जा राज्य मंत्री बनते हैं और दो हज़ार तेरह में अभियान समिति के प्रमुख मध्य प्रदेश के बनते हैं। और दो हज़ार चौदह में आप देखेंगे चौदहवीं लोकसभा के चुनाव दो हज़ार चौदह में आपने देखा होगा सोलहवीं लोकसभा के चुनाव होते हैं और गुना सीट से फिर से चुनाव लड़ते हैं और इस चुनाव में और इस चुनाव जीतते भी हैं। ये दो हज़ार चौदह वही साल था जिस साल आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी को सामने रखा गया था बीजेपी के द्वारा। और उस समय आप देख कह सकते हैं कि बीजेपी की काफी लहर चल रही थी मोदी की वजह से, तो ये उस समय आप देखेंगे अपनी सीट निकाल लेते हैं। उस समय भी आप देखेंगे कांग्रेस के बड़े दिग्गज चुनाव हार गए थे। हालांकि आप सभी जानते हैं कि साल दो हज़ार उन्नीस में सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव होते हैं और इसमें लोकसभा में चुनाव में सिंधिया को पहली बार हार का सामना करना पड़ा गुना सीट से। और आप सभी जानते हैं कि सिंधिया की बहुत बुरी तरह से हार होती है। और दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में भी आपने देखा होगा बड़े दिग्गज बड़े बड़े दिग्गज चुनाव हार जाते हैं और मोदी को एक तरह से आप बीजेपी को भारी बहुमत मिलता है। और सिंधिया को बीजेपी के एक नेता थे कृष्णपाल सिंह यादव से इन्हें सीट से हरा दिया था। किसने? के पी सिंह भी कहते हैं इन्हें, कृष्णपाल सिंह यादव कहते हैं। सिंधिया की एक तरह से आप देखिए कि ये भी कहानी कई बार चली हुई थी, आप लोगों ने टीवियों पर देखी भी होगी, न्यूज़पेपरों में सुनी भी होगी कि जो के पी सिंह यादव थे या कृष्णपाल सिंह यादव थे, ये सिंधिया के काफी खास थे और इन्हीं ने इनके खास नहीं इन्हें चुनाव हरा दिया था। और एक तरह से आप कह सकते हैं कि सिंधिया को यहाँ सबसे बड़ा झटका लगता है। और उनकी एक तरह से आप देखिए कि जो उन्हें शक्ति थी, एक तरह से आप कह सकते हैं कि उनका चर्चित व्यक्ति बने हुए थे, कांग्रेस में मान्यता मिलती थी, पॉपुलर थे, उनकी पॉपुलरिटी गिरती है एक तरह से, ठीक है।
और फिर आपने देखा होगा कि दो हज़ार बीस में ज्योतिरादित्य सिंधिया ज्योतिरादित्य सिंधिया कांग्रेस को छोड़कर Bharatiya Janata Party में शामिल हो जाते हैं। और जून दो हज़ार बीस में आप देखेंगे राज्यसभा सांसद बनाया जाता है। और राज्यसभा के बारे में भी आपको बता चुका हूं कि जो राज्यसभा के सदस्य होते हैं इनका चुनाव कौन करता है, विधानसभा के सदस्य करते हैं। और इसमें आप लोगों को बता दूं कि अभी वर्तमान में दो सौ पैंतालीस सदस्य हैं इसमें, किसमें, राज्यसभा में, ठीक है। और राज्यसभा के सदस्यों के कार्यकाल की बात करें तो छह वर्ष होता है। कितना, छह साल होता है। एक बार ये चुन लेंगे फिर छह साल तक इनका कार्यकाल बना रहेगा। और राज्यसभा सदस्य बनने के लिए आपकी आयु तीस वर्ष होनी चाहिए न्यूनतम। अगर आप तीस वर्ष के हैं तो आप लोग राज्यसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। और अगर आप लोगों की एज पच्चीस साल हो चुकी है तो आप लोग लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। फिर आप देखेंगे दो हज़ार इक्कीस में ज्योतिरादित्य सिंधिया प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व वाली सरकार में नागरिक उड्डयन मंत्री बनाए गए हैं। क्या? नागरिक उड्डयन मंत्री बनाए गए हैं। और अभी आपके नागरिक उड्डयन मंत्री बने हुए हैं सिंधिया। और फिर से आपसे बोल रहा हूं, जो पहले भी बोला हुआ है, कि आने वाला समय अब क्या होता है राजनीति में, और आज के राजनेताओं पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। सिंधिया को छोड़िए, कई नेताओं के बारे में आप देखिए, इस पार्टी से उस पार्टी की तरह से एक तरह से चलता रहता है, दल दल बदलू चलती रहती है। और आप देखिए आज के नेताओं के लिए कुर्सी ही सबसे बड़ी बात है, वो कुर्सी से उतरना ही नहीं चाहते हैं। आप देखिए कई नेताओं को आप लोग जानते होंगे जिनकी आप देखिए कि एक तरह से बुढ़ापा खत्म है, जाने का टाइम खत्म है, फिर भी कुर्सी नहीं छोड़ते हैं। चलिए खैर, आपकी सिंधिया की कहानी यही रही है। अगर टाइम कभी मिलता है तो सिंधिया परिवार के बारे में भी एक इतिहास हम लोग देख लेंगे।